दोस्तों, आज 3 अगस्त 2022 को Triveni engineering and industries limited के Q1 के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। तो चलिए हम लोग इस रिजल्ट को एनालाइज करते हैं। ये इस कंपनी का कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। मैं आपको सारे फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा एक्सेप्ट अर्निंग पर शेयर। दोस्तों, यहाँ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में एक्साइज ड्यूटी हटाया नहीं गया है। मैं इस रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से एक्साइज ड्यूटी हटाकर बताऊंगा। Q1 में revenue from operation excluding excise duty 1226 crore है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 1070 करोड़ था और प्रीवियस Q1 में 1037 करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 18% की बढ़त है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 14.5% बढ़ा है। Q1 में total income excluding excise duty 1235 crore है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 1073 करोड़ था और प्रीवियस Q1 में ये 1040 करोड़ था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 19% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये लगभग 15% बढ़ा है। Q1 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स 88 करोड़ अड़सठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 143 करोड़ 41 लाख था और प्रीवियस Q1 में ये लगभग 124 करोड़ था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 28% की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 38% गिरा है। अब आप सोच रहे होंगे कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़ा है, लेकिन प्रॉफिट बिफोर टैक्स में गिरावट क्यों हुई? तो, तो इसका कारण इस कंपनी के ऑपरेशनल मार्जिन में आई कमी है और इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। Q1 में profit after tax and net profit छियासठ करोड़ पैंतालीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 109 करोड़ 17 लाख था और प्रीवियस Q1 में ये बिरानवे करोड़ 30 लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 28% की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये 39% कम हुआ है। तो पैट में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी गिरावट हो गई है। Q1 में ऑपरेटिंग मार्जिन 9% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 14% था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये 13% था। तो आप देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर कितना ज़्यादा दबाव दिख रहा है। Q1 में नेट प्रॉफिट मार्जिन 6% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 10% था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये 9% था। तो नेट प्रॉफिट मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़ा है, लेकिन इस कंपनी का पैट, ईपीएस और मार्जिन इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है। तो मुझे इस कंपनी के रिजल्ट कोई खास नहीं लग रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब आपसे अगले वीडियो मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।